हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Preeti Sahu, आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel cook with Preeti Sahu में। आज हम बना रहे हैं Indian Style pasta, जो कि हम घर के ही सामग्रियों से, घर के ही मसालों से हम पास्ता को बना के तैयार करेंगे। इसमें किसी भी के तरह का हम मार्केट का मसाला यूज़ नहीं करेंगे। इस पास्ता को हम घर के सामान से ही बनाने बनाने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और आपको वीडियो पसंद आता है तो आप इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए और इस वीडियो को अपने फैमिली मेम्बर्स एवं फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इस तरीके की मैं रेसिपी लेकर आती हूँ जो घर के ही सामान से बना बनाते हैं हम और जो बहुत हेल्दी होती हैं और बहुत ही इजी होती हैं। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि हम इस रेसिपी को हमने किस तरीके से बनाया है। तो इसके लिए सबसे पहले हमने पास्ता लिया है। यहाँ पे मैंने लंबे वाले पास्ता लिए हैं। इनकी जगह आप मैक्रोनी का भी यूज़ कर सकते हैं। इन पास्ता को हम अच्छे से धो के और इतना इनमें पानी हम डाल देंगे। आप देख सकते हैं कि पानी से अच्छे से डूब गए हैं। इनको मैंने कुकर में उबाला है, स्वाद अनुसार नमक डाला है और आधी चम्मच से मैंने यहाँ पे तेल डाला है और डाल के हम एक सीटी लगाने के लिए इनको रख देंगे। कुकर को गर्म गैस पर रख के एक सीटी लगा लेंगे कुछ इस तरीके से। एक सीटी आने के बाद कुकर की हम सीटी को निकाल देंगे, ठंडा कर देंगे एक मिनट बाद ही। पूरा ठंडा होने का इंतज़ार नहीं करना है, नहीं तो हमारे पास्ता ज़्यादा कुक हो जाएंगे। इस तरीके से इनको कुक कर लिया है हमने, ये हमारे पास्ता पक चुके हैं। अब इनको हम पानी में से निकाल लेंगे। इसको आप डायरेक्ट ड्रेन आउट भी कर सकते हैं पूरा। मैंने जाली से इस तरीके से कटोरे में निकाल लिया है। फिर इनमें हम ठंडा पानी डाल देंगे, जिससे कि हमारे ये पास्ता बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे, ओवर कुक ना हो, इस बात का हमें ध्यान रखना है। और इनको हम पानी इसमें से भी निकाल देंगे। इसमें फिर हम एक चम्मच से तेल को डालकर इन पास्ता में लगाकर और एक साइड रख देंगे। आप देख सकते हैं कि ये कितने खिले खिले पास्ता हमारे हो गए हैं। अब हम बटर, इसमें एक चम्मच मैंने बटर डाला है और दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पे तेल का यूज़ किया है। आप चाहें तो बटर ही बटर में ये पास्ता बना सकते हैं या फिर आप तेल अकेले में भी बना सकते हैं। चॉइस आपकी है, आप जैसे चाहें बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने आठ से दस कली लहसुन के लिए, ये सिर्फ लहसुन अकेला है, इसमें अदरक बिल्कुल भी नहीं है। इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। हल्का सा फ्राई होने के बाद इसमें हम एक से दो हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग हम पे डाल देंगे। यदि आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो दो डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्च का यूज़ किया है। एक प्याज, बड़ा प्याज जो मैंने लंबे स्लाइस में काटे हैं उसको डाल देंगे। थोड़ा सा इसको हम फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसे हल्का सा ही ट्रांसपेरेंट सा कलर हो जाए, बस इतना ही हमें फ्राई करना है।
फिर यहाँ पे मैंने दो से तीन टमाटर लिए हैं, उनको बारीक काट के डाला है। यदि आप चाहते हैं तो यहाँ पे टमाटर प्यूरी का भी यूज़ कर सकते हैं। इनसे तीन टमाटर को मिक्सी में पीस कर भी डाल सकते हैं या ऐसे बारीक काट के भी डाल सकते हैं। यहाँ पे फिर मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और स्वाद अनुसार नमक डाला है। यहाँ पे आप नमक ध्यान से डालें क्योंकि हमने पास्ता में भी नमक डाला हुआ था। तो इसको हम चलाएँगे थोड़ा, हमारे टमाटर जो हमने डाले हैं वो अच्छे से मैश हो जाए, अच्छे से दब जाए, इनकी ग्रेवी जैसी बन जाए, जब तक उस स्टेज तक हमें इसको पकाना है। और यदि आपने प्यूरी डाली है तो इसको भी तीन से चार मिनट तक पकाना है। अब हम इसमें हमारी मनपसंद सब्जियों को डाल देंगे। यहाँ पे मैंने गाजर, पत्ता गोभी, टमाटर और शिमला मिर्च का यूज़ किया है। तो इनको हम डाल देंगे और हम इनको हल्का क्रंची होने तक पकाएँगे। कुछ इस तरीके से आप देखते जाइए मैंने सब्जी को कैसे काटा है। मैंने इनको लंबा लंबा काटा है क्योंकि मैंने यहाँ पे लंबे पास्ता का यूज़ किया है। तो मैंने यहाँ पे लंबा सब्जियों की कटिंग भी लंबी लंबी की है। तो आपकी चॉइस है कि आप सब्जियों को किस तरीके से काटना चाहते हैं। इस तरीके से सब्जी जब हम कटिंग करते हैं तो दिखने में भी बहुत सुंदर लगती है। अब हम इसमें दो चम्मच सेजवान सॉस डालेंगे, एक चम्मच रेड चिली सॉस डालेंगे और एक चम्मच हम टमाटर केचप डालेंगे। इनको हम अच्छे से डाल के और मिलाएँगे थोड़ी देर तक, इनको हम चलाते जाएँगे। यदि आपकी ज़्यादा आपको स्पाइसी चाहिए तो आप यहाँ पे दो चम्मच रेड चिली सॉस का यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे यदि बच्चों के बना रहे हैं तो इतना सफिशेंट है कि आप इतनी ही मिर्ची मसालों का यूज़ करें। और इनको हम चलाएँगे थोड़ी देर तक। इसके बाद हम इसमें मेयोनीज़ डालेंगे। यहाँ पे मैंने दो चम्मच मेयोनीज़ का यूज़ किया है। दो चम्मच मैंने यहाँ पे मेयोनीज़ डाली है। आप चाहें तो यहाँ पे फ्रेश, एक कटोरी फ्रेश क्रीम का यूज़ कर सकते हैं या फिर घर की जो मलाई होती है उसको आप आधा कटोरी मिक्स करके उसको डाल सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे हम थोड़ी देर इसको चलाएँगे। मिलाने के बाद हम इसमें हमारे जो उबले हुए पास्ता रखे हुए हैं उनको यहाँ पे हम ऐड करेंगे। आप देख रहे हैं कि ये पास्ता कितने खिले खिले हो गए हैं। इन पास्ता को हम डाल देंगे और अब अच्छे से यहाँ पे हम मिलाएँगे। यहाँ पे पास्ता को अच्छे से मिलाना है जिससे कि वह अच्छे से कुक हो जाए, क्योंकि हमने 80 परसेंट पास्ता ही यहाँ पे हम उबालते हैं तो यहाँ पे हमें इन पास्ता को अच्छे से गर्म करना रहता है और ये अच्छे से ये कुक हो जाए, अच्छे से सब्जियाँ, मसाले सब उनमें अच्छे से ऐड हो जाएँ, इसलिए इनको दो से तीन मिनट तक हमको यहाँ पे इनको अच्छे से गर्म कर लेना है। आप देख रहे हैं चलाते हुए इनको अच्छे से इनको गर्म करना है, चलाना है और ये हमारे पास्ता बिल्कुल बनकर तैयार हैं। ये Indian Style pasta है, तो आप इन, इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना अनुभव कमेंट्स बॉक्स में जाकर मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, कमेंट्स करके बताइएगा और हम इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं प्लेटिंग।
खाना में भी बहुत टेस्टी हैं और बनकर भी बहुत अच्छे तैयार हुए हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल ये रेस्टोरेंट जैसा इसमें फीलिंग्स आ रही है कि जैसे रेस्टोरेंट से बन के आए हों। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में किसी नए वीडियो में। जब तक के लिए thank you, bye bye.